गोलीकांड का गुनाहगार आखिर कौन है? ये मामला uttar pradesh के बुलंदशहर का। बुलंदशहर में रालोद नेता हाजी यूनुस के काफिले पर अचानक गोलीबारी से हड़कंप मच गया। बता दें कि रविवार को वो भाईपुरा गांव में एक शादी समारोह में शामिल होने गए थे। इस दौरान शादी समारोह से लौटते समय हाजी यूनुस के काफिले पर अज्ञात हमलावरों ने उन पर लगभग 50 राउंड फायरिंग कर दी, जिसमें 5 से ज्यादा समर्थक घायल हो गए। वहीं एक की मौत भी हो गई है। बता दें कि बीते 2 दिन पहले ही नेता हाजी यूनुस बीएसपी को छोड़कर आरएलडी में शामिल हुए थे। वहीं इस हमले को लेकर हाजी यूनुस ने आरोप लगाया है कि उन्होंने बीते 6 महीने से अपनी हत्या की आशंका जताते हुए एसएसपी से सुरक्षा की गुहार लगाई थी, लेकिन उन्हें कोई सुरक्षा उपलब्ध नहीं कराई गई। तो बुलंदशहर का ये पूरा मामला है जो कि रविवार को गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। आरएलडी नेता हाजी यूनुस एक काफिले पर हमला हुआ है। 50 राउंड फायरिंग में 5 लोग घायल बताए जा रहे हैं, एक की मौत हो गई है। और कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि इसमें सुरक्षा की बड़ी चूक है, क्योंकि आरएलडी नेता हाजी लगातार ये कह रहे हैं कि उन्होंने पहले ही 6 महीने पहले से ही आशंका जताई थी कि उनकी हत्या हो सकती है। उन्होंने एसएसपी से भी गुहार लगाई थी सुरक्षा की, लेकिन उन्हें कोई सुरक्षा मुहैया नहीं कराई गई। तो ऐसे में कहा जा सकता है कि एक बड़ी चूक है। आपको बता दें कि बीते 2 दिन पहले ही नेता हाजी यूनुस बीएसपी को छोड़कर आरएलडी में शामिल हुए थे। ऐसे में उनके जो समर्थक है उनका साफ तौर पर कहना है कि हो सकता है कि बीएसपी के कुछ कार्यकर्ता इसमें शामिल हो सकते हैं। तो बड़ी जानकारी इस वक्त की बुलंदशहर का एक पूरा मामला। रविवार को बुलंदशहर गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। 50 राउंड फायरिंग यहां पर हुई थी।
यूनुस भाई, कितने लोग आपके साथ के घायल हुए हैं और क्या हालत है उनकी?
5। अभी मैं सही से देख भी नहीं पाया हूँ, मैंने उन्हें हॉस्पिटल भेज दिए थे, अभी उनको सबको रेफर कर दिया गया। अभी पता करूंगा कि कौन उनके साथ गया, उनसे बात।
हमलावर पर क्या हथियार थे, कुछ मालूम था?
जिस टाइप के वहाँ असले चले हैं और गोलियां चली हैं वो सब स्वचालित असले थे। 5 या 6 जितने भी थे बदमाशों ने अटैक कर दिया, 50 से 60 गोली चलाई है। जबकि मैं एडमिनिस्ट्रेशन को कम से कम 6 महीने से अवगत करा रहा हूँ, लेकिन अभी तक किसी सिक्योरिटी का या उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। बहुत सारे बदमाशों के मैंने पहले नाम भी बताए, गाड़ियों के नंबर भी दिए, असले भी बताए कि AK-47 लगे यहाँ घूम रहे हैं, लेकिन अभी तक उसमें कोई कार्रवाई नहीं।
बदमाश किस गाड़ी में सवार थे यूनुस भाई?
शायद सेंट्रो है या स्विफ्ट है, मतलब छोटी गाड़ी थी।
कोई पहचान नहीं हो पाई।
सवार में गोली नहीं चलाई, हम जैसे शादी में से निकले, घर के बराबर में वो खड़े थे, वहां से उन्होंने गोलियां चला दी। और गोली चला के जैसे ही हमारे गनर बाप पीछे गाड़ियों में वो उतरे,
अभी लगभग 3 बजे जैसा कि जानकारी में आया है और हमारे बुलंदशहर ब्लॉक के ब्लॉक प्रमुख के पति जी हाजी यूनुस जी, उन्होंने बताया कि उनके काफिले पर कुछ लोगों ने हमला किया है, जिसमें 3-4 लोग घायल हुए हैं। हालांकि वो सभी जो डॉक्टर साहब बता रहे हैं सभी खतरे से बाहर हैं। ये घटना प्रकाश में आई है और हम सभी लोग अस्पताल में हैं। कोई <clears throat> ये अभी ये नहीं पता चल पाया घटना का कारण क्या है। एसएसपी साहब और उनकी पूरी टीम लगी हुई है और जो भी सही स्थिति है अभी बहुत शीघ्र ही आपको बता दिया जाएगा।
पूर्व ब्लॉक प्रमुख हाजी यूनुस हैं, जो एक शादी में भाईपुरा गांव कोतवाली देहात थाना क्षेत्र में गए थे। वहां से बम्बे के रास्ते से मिर्जापुर गांव की तरफ जा रहे थे। रास्ते में बम्बे के पुल पर एक गाड़ी खड़ी थी, उसमें से कुछ लोग उतर करके हाजी यूनुस के साथ चल रही गाड़ियों पर उन्होंने फायर किया है, जिसमें 5 लोगों को गोली लगी है। इलाज के लिए सबको हॉस्पिटल भिजवा दिया गया है और इनका विश्वास है कि इनके भतीजे अनस, जो कि वर्तमान में जेल में बंद हैं, उसके द्वारा ये घटना कारित कराई गई है। हम लोग इसमें लगे हैं।
देखिए, घटना हुई है कि ये वैवाहिक कार्यक्रम में शामिल होने गए थे। वहाँ से इनके 3 गाड़ियाँ थीं जिसको लेकर के निकल रहे थे। पुलिया पड़ती है जहाँ पे नेचुरली स्पीड स्लो होती है, वहाँ पे कुछ लोग खड़े थे। ये विवेचना का विषय है, उसमें से कौन से इनके परिचित थे या।
और इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी लोकेश मेरे साथ लाइव जुड़ गए हैं। लोकेश, नेता हाजी यूनिस बीएसपी को छोड़कर आरएलडी में शामिल हुए और तभी रविवार को उन पर ताबड़तोड़ हमला कर दिया गया, फायरिंग की गई। क्या कह रहे हैं नेता हाजी यूनिस?
देखिए, मैं आपको बता दूं, जो हाजी यूनुस है एक शादी में शिरकत करने के लिए कोतवाली देहात क्षेत्र के गांव भाईपुरा में गए हुए थे अपने काफिले के साथ। जैसे ही शादी में शिरकत करने के बाद वो लौटे तो उनका यदि अगर हम माने तो उनका ये कहना है कि घर में शादी थी, उस घर के बराबर में ही जो लोग हैं वो घात लगाए हुए बैठे थे और उनके निकलते ही उन लोगों ने फायरिंग कर दी। वहीं अगर पुलिस की हम माने तो पुलिस का कहना है कि जो रास्ते में एक बम्बा पड़ा था, वहां बम्बे के सहारे ही जो आरोपी है वो घात लगाए हुए बैठे थे। जैसे ही उन्होंने हाजी यूनुस के काफिले को आते हुए देखा, तुरंत उन्होंने फायरिंग कर दी, जिसमें 5 लोगों को गोलियां लगी और जिससे कि वो घायल हो गए।
बिल्कुल लोकेश, यहाँ पर जो नेता हाजी यूनुस है उनका साफ तौर पर कहना है कि 6 महीने से वो लगातार अपनी हत्या की आशंका के तहत शिकायत दे रहे हैं।
तुरंत आनन फानन में।
एसएसपी कार्यालय भी वो पहुंचे थे, सुरक्षा की गुहार लगाई थी, एक्शन क्यों नहीं लिया गया?
जी बिल्कुल, देखिए जिस तरह से उनके भाई की जो हत्या हुई थी, जो संदिग्ध अवस्था में उनका शव मिला था, जो कि पूर्व विधायक भी थे और बसपा से 2 बार विधायक भी रह चुके हैं, उनकी हत्या के बाद से ही लगातार जब से उनका जो भतीजा, यानी हम बात करें तो जो हाजी अलीम के बेटे थे, उन्हीं के ऊपर उनकी हत्या का आरोप लगा था, जिसके बाद से वो जेल में है। और जब से वो जेल में है तभी से हाजी यूनुस अपनी हत्या को लेकर आशंका जता रहे थे। लगातार एसएसपी से भी उन्होंने सुरक्षा की मांग की थी, जिसके बाद अभी तक उनको कोई जो है प्रशासन की तरफ से कोई सुरक्षा नहीं मिली थी। और अगर हम अब इस घटना की बात करें तो इसके बाद अगर ये घटना को अंजाम दिया गया, यदि सुरक्षा दी गई होती तो ना इस हो सकता था कि ये घटना ना होती और जो इस घटना में एक मौत हुई है वो भी नहीं हुई होती।
ठीक है, शुक्रिया तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए। तो बुलंदशहर का ये पूरा मामला है जहां पर रविवार को बुलंदशहर गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठा। दरअसल जो आरएलडी नेता है हाजी यूनिस, उनके काफिले पर हमला कर दिया गया है। बता दें कि 2 दिन पहले ही वो बीएसपी को छोड़कर आरएलडी में शामिल हुए थे। ऐसे में उन्होंने आशंका जताई है कि हो सकता है कि बीएसपी के कार्यकर्ताओं ने उन पर हमला किया हो।
तो बीएसपी को छोड़कर एलडी में शामिल हुए नेता हाजी यूनिस, जिनके काफिले पर हमला हुआ, 50 राउंड फायरिंग की गई, जिसमें एक की मौत हो गई है, कई समर्थक घायल हो गए हैं। ऐसे में उनका सीधे तौर पर आरोप है कि हमने पहले ही सुरक्षा की गुहार लगाई थी, उसके बावजूद भी हमें सुरक्षा नहीं मिली है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।